हमारी सरसाइटी नारॉला जी हमारी मोर बाग़ा कारी गयाज मोर अमारी के परऊड जाए। आईसे मार पीट मामले में एक पक्तती महिला समेत पांच लोग जखवि हो गए जिनने तत्काल इलाज के लिए गूपाल गन्ज सदर अस्पताल में भरति कराया गया जहां डॉक्टर के देख रेक में जखमियों का इलाज चल रहा है जखमियों में समया गाउन निवासी राजेश्वर ठाकूर के बेटा आनील कुमार ठाकूर शैलेंदर ठाकूर की पतनी कीरन देवी आनील कुमार ठाकूर की पतनी सीमा देवी सुनेर ठाकूर और सुरेंदर ठाकूर शामिल है असल घटना के संदर्व में जखमियों की माने तो जखमी अनीर ठाकुर और उसके पटिदारों के बीच करीब चार कठा जमीन को लेकर पुर्व से विवाद चल रहा था मामला कोट में पहुँचने के बाद आरोपियों को डिगरी मिल गई लेकिन जखमियों ने मामले को अपील में डाल दिया जिसके बाद आरोपियों ने पुलिस की मदद से उस जमीन पर अपना गुम्टी रखना चाहता था पुलिस की मौजूदगी में गुम्टी रखी जा रही थी, वही जखमियों ने गुम्टी उस जमीन पर रखने से साफ तोर पर मना कर दिया, जखमियों का कहना था कि जब मामला अपील में है तो उस जमीन पर गुम्टी नहीं रखने दिया जाएगा, जिसको लेकर विवाद उतपन हो गया और देखते ही देखते पुलिस की मौजूदगी में दोनों और से लाठी डंडे चलने लगे वही इस मारपीट के घटने के एक पक्स से पाँच लोग जखमी हो गये जिने ततकाल इलाज के लिए कटाया रेफरल अस्पताल में भरती कराया गया जहां डॉक्ट इमर्जिंसी वार्ड में भरती कराया गया है जोऑ छना इन्काल नहान हमना के चलत हम रुगरनीअ काहलों चलत जोरह बेना नहाओ कäre कि आंठर का भर हंस भेर पहुंचीवाँ ओस लाज गास भेर हम ऋच्व अरैं कारन हो समके साथ ही मारा मारी खाय गायदभागद हो neighbors वेर है काना गोपाल गन से नवाव एहमत की रेपोर्ट